नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक सरकारी भर्ती की इन्फॉर्मेशन लेके आया हूं और वो भी परमानेंट सरकारी भर्ती की इन्फॉर्मेशन। दोस्तों, यदि आपका सपना है दोस्तों सरकारी नौकरी करने का, परमानेंट सरकारी नौकरी करने का, और यदि आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हैं तो दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही खास है। इस भर्ती का दोस्तों मेरे पास नोटिफिकेशन आ चुका है और इस भर्ती के लिए दोस्तों मेल और फीमेल दोनों ही अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों बहुत ही अच्छी खुशखबरी है। यदि दोस्तों आपकी एज 18 साल से 50 साल तक भी है दोस्तों तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। और यदि आपने दसवीं पास कर रखा है या बारहवीं पास कर रखा है या आप ग्रेजुएट हैं दोस्तों तो इस भर्ती के लिए आप अप्लाई कर पाएंगे। इसमें दोस्तों सैलरी भी आपको बहुत ही बढ़िया मिलेगी और इसमें भर्ती होने जा रही है पियोन की तथा कलर की एंड अदर पोस्ट की। इस भर्ती के लिए दोस्तों आपको 19 दिसंबर से अप्लाई करना है। यदि आप चाहते हैं दोस्तों कि प्रत्येक सरकारी नौकरी की रियल व ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो तो दोस्तों जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों भर्ती की पूरी इन्फॉर्मेशन समझने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहेगा। इस वीडियो में दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप सारी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी कि आज की भर्ती में किस किस पोस्ट की भर्ती है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए और इस भर्ती का लोकेशन क्या है। दोस्तों ये सारी इन्फॉर्मेशन हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं आज की भर्ती से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो गाइज आगे बढ़ेंगे। दोस्तों आज हम बात करेंगे एजुकेशन डिपार्टमेंट की भर्ती के बारे में, यानी कि आज की भर्ती है शिक्षा विभाग की। ये सीधी भर्ती है दोस्तों, परमानेंट पोस्ट की, यानी कि रेगुलर पोस्ट में दोस्तों ये भर्ती होने जा रही है। और इस भर्ती के लिए दोस्तों मेल और फीमेल दोनों ही अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों आज की इस भर्ती के लिए आयु सीमा की बात करें, एज लिमिट की बात करें तो जैसे बताया दोस्तों इस भर्ती के लिए 18 साल से 50 साल तक एज वाले कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। बहुत ही बढ़िया बात है दोस्तों आप सभी के लिए। सैलरी की बात करें तो सैलरी आपको बहुत ही बढ़िया मिलने वाली है। एज पर रूल्स आपको सैलरी दी जाएगी लेवल एक तथा लेवल दो की। दोस्तों जहाँ तक फीस की बात है तो आज की भर्ती में आपको कैटेगरीज वाइज दो सौ रुपये से लेके आठ सौ रुपये फीस का भुगतान करना है। फीस का भुगतान दोस्तों आपको ऑनलाइन मोड से करना है। आप डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग से फीस का भुगतान कर पाएंगे। दोस्तों इस भर्ती के लिए जहाँ तक डेट्स की बात है तो 19/12 यानी कि 19 दिसंबर से आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। और इसकी दोस्तों लास्ट डेट है, क्लोजिंग डेट है 10 जनवरी 2023। ठीक है दोस्तों, इस भर्ती के लिए अप्लाई मोड की बात करें तो इस भर्ती के लिए दोस्तों आपको ऑनलाइन मोड से अप्लाई करना है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो इस भर्ती में आपका रिटर्न एग्जाम तथा स्किल टेस्ट के बेसिस पे सिलेक्शन किया जाएगा। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कि आज की भर्ती में किस किस पोस्ट की भर्ती है।
तो दोस्तों इसमें भर्ती होने जा रही है प्योन की, यानी कि चपड़ासी की, क्लर्क की तथा लैब अटेंडेंट की। आई बात कर लेते हैं पोस्ट वाइज क्वालिफिकेशन के बारे में। तो दोस्तों पहले बात करेंगे क्लर्क की पोस्ट के लिए। इस पोस्ट के लिए आपको लेवल दो की सैलरी दी जाएगी। इस पोस्ट के लिए कैंडिडेट ग्रेजुएट होना चाहिए, बैचलर डिग्री होनी चाहिए कैंडिडेट के पास। साथ ही साथ कैंडिडेट को हिंदी या संस्कृत आनी चाहिए। दोस्तों हिंदी या संस्कृत आपने मैट्रिक लेवल तक पढ़ी हो, ठीक है। इसके लिए दोस्तों आपको रिटन एग्जाम पास करना पड़ेगा, साथ ही साथ आपको टाइपिंग टेस्ट भी पास करना पड़ेगा। टाइपिंग यानी कि आपको यदि हिंदी की टाइपिंग आती है या इंग्लिश की आती है तो आपको स्किल टेस्ट पास करना पड़ेगा। हिंदी की टाइपिंग के लिए आपकी स्पीड होनी चाहिए 25 वर्ड, इंग्लिश की टाइपिंग के लिए 30 वर्ड, ठीक है। और दूसरी पोस्ट है दोस्तों लैब अटेंडेंट की, लेवल दो की, इसमें आपको सैलरी दी जाएगी। इस पोस्ट के लिए क्वालिफिकेशन रखी गई है बीएससी या थ्री इयर्स पॉलीटेक्निक डिप्लोमा, ठीक है दोस्तों। अब बात करेंगे अगली पोस्ट के बारे में। तो अगली पोस्ट है पी वन की, यानी कि चपड़ासी की। इसमें आपको दोस्तों सैलरी बहुत ही बढ़िया दी जाएगी, पे लेवल डीएल है दोस्तों, ठीक है। और इसके लिए क्वालिफिकेशन रखी गई है दसवीं पास। साथ ही साथ दोस्तों आपको हिंदी या संस्कृत आनी चाहिए। मैट्रिक लेवल तक आपने हिंदी पढ़ी हो या संस्कृत पढ़ी हो, दोनों सब्जेक्ट में से कोई भी एक सब्जेक्ट आपने यदि पढ़ा है दोस्तों तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है दोस्तों। अब बात करेंगे इस भर्ती के लोकेशन के बारे में। तो आज की भर्ती का लोकेशन है हिसार, यानी कि हरियाणा। और ये भर्ती है दोस्तों Guru Jambheshwar University of Science and Technology की। तो गाइज ये था शॉर्ट डिटेल आज की भर्ती का। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों यदि आप दूसरों का भला चाहते हैं तो इस वीडियो को अपने दोस्तों व जानकारों के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thank you so much.